नमस्कार, मैं अशोक जोशी। वस्तुओं का इतिहास, कहानी, निर्माण का लेकर आपके सम्मुख प्रस्तुत हुआ हूं। हमारे आसपास हजारों हजार वस्तुएं बिखरी पड़ी है। हम अपने दैनिक जीवन में उन वस्तुओं का उपयोग तो करते हैं, लेकिन शायद ही कभी सोचते हैं कि ये वस्तुएं हम तक किस अवस्था में पहुंची, कैसे पहुंची, उस समय उसका रूप कैसा था और कैसा परिवर्तन हो गया। अगर मनन करें तो जान पाएंगे कि वस्तुओं के निर्माण की अपनी कथा है, प्रगति का अपना इतिहास है, खोज का एक कारण है। इनकी जन्म की कथा मानव विकास के इतिहास से कुछ अलग नहीं है। अनेक वस्तुओं का प्रारंभिक रूप कुछ और था, आज कुछ और है और आने वाले दिनों में और ही कुछ रहेगा। हमने आपको आज तक अनेक वस्तुओं की जन्म की कथाएं बताई है। आज बारी है घड़ियों की, तो लीजिए जानते हैं घड़ियों की कथा। आदि मानव पश्चात विकसित व्यवस्था प्रथमतया सूर्य प्रकाश की अपनी समय सारिणी निश्चित करते थे। विकास की गति अविरत जारी रही। स्थूल वस्तुओं पर पड़ने वाला सूर्य प्रकाश, इससे समय की गणना की जाती, प्रहर की गणना की जाती, जिसे धूप घड़ी के नाम से पुकारा गया। कहा जाता है यूनान में एक खंभा था जिसे नोमोन नाम से पुकारा जाता था, तथा लेनिनग्राद में संत पीटरसन ने एक खंभा लगवाया जिसकी छाया से समय की गणना की जाती थी। सदियों पश्चात जयपुर के महाराजा सवाई माधवराव द्वारा दिल्ली तथा जयपुर में जंतर मंतर की निर्मित हुई, जो समय तो बताता ही था, साथ में ग्रहों की दशा भी मालूम पड़ती थी। पानी की घड़ी और रेत की घड़ी का समय मापन का साधन सर्वविदित है। इसका प्रमाण ईसा से 12वीं शताब्दी में प्राप्त होता है।
जर्मनी के गेबर्ट मार्क ने भार के प्रभाव से चलने वाली घड़ी बनाई तो गैलीलियो द्वारा प्रतिपादित पेंडुलम सिद्धांत का आधार घड़ियों का पथदर्शक बना। समय बताने वाले यंत्र को घड़ी, पल, क्षण में गिना जाता है। उसी के कारण इस यंत्र का नाम भारत में घड़ी और विदेशों में वॉच पड़ा। ग्यारहवीं शताब्दी में गिरिजाघरों में प्रार्थना के समय सूचना देने घंटे वाली घड़ियां लगी। तेरहवीं सदी में एडवर्ड प्रथम की आज्ञा से यूरोप में पहला घंटाघर बनाया गया, जिसे बिग टॉम नाम दिया गया। हेनर्स डेविड ने पंचम जॉर्ज के महल के लिए दीवार घड़ी बनाई थी। उन दिनों घड़ियों में केवल एक ही सुई होती थी और एक से 24 तक के आंकड़े डायल पर लिखे होते थे। मतलब केवल घंटे का समय ही घड़ी बता पाती थी। डबल सुई यानी दो कांटे तो सन 1676 में लगाए गए। सन 1881 में रानी एलिजाबेथ क्वीन के पास सोने के पट्टे वाली घड़ी थी। विदेशियों के आगमन संग भारत में मेटल की घड़ियां आई, जो राजा महाराजाओं के महलों की शान बनी। घड़ियों का रखरखाव करने वाले व्यक्ति को वॉचमैन यानी घड़ी बाबू कहा जाता था। घड़ियों के निर्माण में स्विट्जरलैंड को महारत हासिल हुई। भारत में भी गुजरात के मोरबी शहर को क्लाक बनाने में प्रसिद्धि प्राप्त हुई और पश्चात शासकीय प्रयासों से विदेशी सहायता से एचएमटी कंपनी ने बेंगलोर में घड़ियां बनाना शुरू किया। हैंस विल्स्टॉफ ने सन 1908 में रोलेक्स कंपनी की स्थापना की और वाटरप्रूफ घड़ियां बनाई। धूप घड़ी, रेत की घड़ी, जल की घड़ी की यात्रा tower clock, wall clock, pocket watch, alarm timepiece, wrist watch की प्रगति की यात्रा अविरत जारी रही, जो रिस्ट वॉच तक आकर रुकी। Waterproof, shock proof, scratch proof, unbreakable glass की घड़ियां बाद के दिनों में कैमरे, रेडियो, कैलकुलेटर, लाइटर, मौसम विज्ञान, क्वार्ट्ज घड़ी, सोलर घड़ी, ऑटोमेटिक घड़ी, टेलीफोन घड़ी, अलार्म घड़ी जैसी सुविधाओं से लेस हुई।
भारत भर में दीवारों पर लगी मोरबी की घड़ियों से पहले शिकोशा, बिग बेन, फेवरलुबा, जेनिथ आदि घड़ियों का राज था। आपकी याददाश्त में संजोने कुछ प्रख्यात घड़ियों के नाम प्रस्तुत है। Antonia, Albans, I Star, Big Ben, Bifora, Kemi, Kenzil, Casio, Enicar, Otira, Citizen, Fortis, Oris, Eterna, Favre Leuba, Nivada, Geneva, George, Zenith, Junghans, John Barrel, Omega, Omex, Rolex, Rado, Romer, Ricoh, Saint Thomas, Seikosha, Smith, Seiko, Sandoz, Tressa, Titoni, Titan, Regalia और वेस्टर्न जैसे हजारों हजार नाम की घड़ियां भारतीय दीवारों और कलाइयों पर सजी। अगर बात करें Amravati की तो सन 1900 के दशक में गिने चुने घरों और दुकानों और दफ्तरों में दीवारों पर घड़ियां होती थी। कलाइयां तो बहुत कम मात्रा में घड़ियों से सजी होती थी। अगर Amravati के इतिहास में घड़ी साज या घड़ी की दुकान का नाम लिया जाए तो स्वतंत्रता सेनानी सुखदेव सिंह चौहान की गारंटीड वॉच कंपनी नामक दुकान अति प्रसिद्ध थी।